So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Tata Power LTD के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में बैक टू बैक हमें गिरावट नज़र आ रही है। तो गाइस एक बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है स्टॉक में ख़रीदारी करने के लिए, क्योंकि काफ़ी कम प्राइस में स्टॉक आपको इजी तरीके से मिल सकता है। और कौन से लेवल तक ये स्टॉक गिरेगा और कहाँ से ये बाउंस बैक करेगा उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप ऐसे ही मल्टीबैगर स्टॉक खरीदना चाहते हो तो इससे अच्छा स्टॉक आपको नहीं मिलने वाला है गाइस। Tata Power एक मल्टीबैगर स्टॉक है, अपकमिंग मल्टीबैगर हम इसे कह सकते हैं। और अगर देखा जाए तो स्टॉक में दम है, बिल्कुल स्टॉक में आप देख सकते हो Tata Power और टाटा मोटर्स जिस तरीके से बड़े हैं उस तरीके से अगर देखा जाए तो इनसे अच्छे स्टॉक आपको नहीं मिलेंगे। और अभी मार्केट डाउन है गाइस, तो स्टॉक में भी यहाँ पर डाउन ट्रेंड बनता हुआ नज़र आ रहा है और कुछ लेवल्स यहाँ पर भी नेगेटिव है, बट अगर देखा जाए तो एक अपॉर्चुनिटी के हिसाब से आपको लेना चाहिए। कभी-कभी ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है गाइस ख़रीदारी करने के लिए। और बिल्कुल यहाँ पर कोविड का माहौल चल रहा है और कभी भी यहाँ पर कई कंट्रीज़ में लॉकडाउन की बातें भी चल रही है। अगर वहाँ पर लॉकडाउन लगता है तो ग्लोबल, ग्लोबल मार्केट पे इम्पैक्ट पड़ेगा और सीधा इंडियन मार्केट भी डाउन ट्रेंड में जा सकता है। सो गाइस क्या कुछ हो सकता है और क्या कुछ होने वाला है तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस अगर बात करें Tata Power के बारे में तो गिरावट की अगर बात कर ले दो सौ सत्ताईस रुपये तक स्टॉक नीचे की ओर गिर रहा है। दो सौ सत्ताईस पे, सॉरी, दो सौ सत्ताईस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी, पंद्रह रुपये अस्सी पैसे तक स्टॉक गिरा है। और गाइस वही अगर देखा जाए six point fifty one percent की गिरावट हमें स्टॉक में नज़र आ रही है। वही गाइस अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं चार्ट को। तो चार्ट में अगर आप देखो तो यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल था, सपोर्ट लेवल को स्टॉक ने ब्रेक कर दिया है गाइस। कहाँ पर ब्रेक किया मैं वो भी बताता हूँ। तो यहाँ से जब स्टॉक ने सपोर्ट लिया था तो यहाँ से काफ़ी तगड़ा हाई लगाया था, 140 के प्राइस से काफ़ी तगड़ा हाई लगाया था और बिल्कुल, अ, 270 के समथिंग ये स्टॉक चले गया था, दो सौ अड़सठ, दो सौ उनसत्तर के आसपास। फिर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर स्टॉक ने इस लेवल पे सपोर्ट लिया। तो कईयों ने तो इस लेवल पे भी ख़रीदारी की होगी, उन्हें लगा होगा कि यहाँ से स्टॉक बढ़ सकता है, बट अगर देखा जाए तो स्टॉक में यहाँ पर फिर से ब्रेकआउट मिला। और गाइस यहाँ पर अगर देखो ब्रेकआउट के बाद सीधा स्टॉक आया था नीचे, यहाँ पर रिट्रेस करने की कोशिश कर रहा है और अब सीधा ये नीचे की ओर आ सकता है। तो नीचे की ओर का सपोर्ट लेवल मेरे हिसाब से गाइस हो सकता है यहाँ पर तीन सौ आठ रुपये या तीन सौ नौ रुपये के समथिंग इस लेवल पे, इस लेवल पे स्टॉक सपोर्ट ले सकता है, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ से भी ऊपर की ओर गया था, इस लेवल से ऊपर की ओर गया था, यहाँ पर सपोर्ट लेके बिल्कुल ऐसा कुछ पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आ सकता है, या फिर उससे भी ज़्यादा स्टॉक गिर सकता है। तो बिल्कुल गाइस और स्टॉक में गिरावट पॉसिबल है और नीचे की ओर स्टॉक आ सकता है। वही अगर पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा, तो तीन रुपये पचानवे पैसे तक स्टॉक यहाँ पर गिर चुका है। 1.71% के हिसाब से नीचे की ओर रेट रेट करने कर रहा है। वही गाइस अगर देखा जाए वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर अगर देखो नौ रुपये तक स्टॉक में बढ़त है एक महीने में, और देखा जाए 4.13% की बढ़त के साथ ऊपर की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है। वही अगर देखा जाएगा इस छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो क्या कुछ हमें नजर आ जाएगा, एक सौ इक्कीस रुपये पैंसठ पैसे तक स्टॉक में ऊपर की ओर बढ़ा है और देखा जाए एक सौ पंद्रह पॉइंट सैंतालीस परसेंट का रिटर्न दिया है। वही गाइस अगर देखें तो क्या कुछ यहाँ पर क्या कुछ हुआ है स्टॉक में, तो दो सौ अड़तीस रुपये पर स्टॉक ओपन हुआ था, हाई लगा था दो सौ चालीस रुपये तीस पैसे का और लो लगा था स्टॉक ने दो सौ पच्चीस रुपये पिचहत्तर पैसे का। वही गाइस अगर बात करें मार्केट कैप की, मार्केट कैप अगर देखा जाए तो यहाँ पर आप देखो मार्केट कैप में दम है, बहत्तर पॉइंट बासठ हज़ार करोड़ के आसपास का स्टॉक का मार्केट कैप है, सैंतालीस पॉइंट तिरपन का पी रेशियो है और डिविडेंड की ही बात करें ज़ीरो पॉइंट अड़सठ का यहाँ पर डिविडेंड भी देखने को आपको मिल रहा है। वही गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पर फिफ्टी टू एक्स का हाई और क्या कुछ लो है, तो हाई की अगर बात की जाए दो सौ उनसठ रुपये पिचासी पैसे का हाई भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही लो की अगर बात करें तो लो अगर देखा जाए इकसठ रुपये बीस पैसे के आसपास का लो भी आपको स्टॉक में देखने को मिल रहा है गाइस। वही अब बढ़ते हैं आगे, रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल भी डिस्कस कर लेते हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल की अगर बात की जाए दो सौ छत्तीस रुपये बावन पैसे के आसपास का रेजिस्टेंस लेवल है। सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए दो सौ पैंतालीस रुपये अड़सठ पैसे का है। सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल दो सौ इक्यावन रुपये जीरो सात पैसे के आसपास का दिख जाएगा गाइस। और देखा जाए सपोर्ट लेवल, सपोर्ट लेवल है यहाँ पर दो सौ इक्कीस रुपये सत्तानवे पैसे का और सेकंड सपोर्ट लेवल है दो सौ सोलह रुपये अट्ठावन पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल है दो सौ सात रुपये बयालीस पैसे का। वही गाइस अब बढ़े हैं आगे और देखते हैं कि यहाँ पर क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा है। तो प्राइस परफॉर्मेंस को हम चेक कर लेते हैं एक बार क्या कुछ है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए वन वीक का तो अभी ये माइनस में है और माइनस में ही रहने वाला है। मंडे को भी माइनस में हो सकता है क्योंकि यहाँ पर minus four point eleven percent का माइनस में है प्राइस परफॉर्मेंस। अब अगर देखा जाए वन मंथ का तो भी खास नहीं था, ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी वन परसेंट ही था। वही गाइस अगर थ्री मंथ्स का देखा जाए एटी पॉइंट नाइन्टी फोर परसेंट यहाँ पर प्लस में है।
ईयर ऑन हाफ का अगर देखा जाए two hundred point fifty three percent यहाँ पर प्लस में है। वन ईयर का देखा जाए two hundred and sixty four point sixty four percent यहाँ पर प्लस में है। थ्री इयर्स का two hundred and ninety three percent यहाँ पर प्लस में दिख जाएगा। तो यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस प्लस में है। अब बात करते हैं ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी। ट्रेड वैल्यू की अगर बात की जाए तो नाइन करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है, थ्री करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगी। वही अगर बात करें यस्टरडे की तो सिक्स करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और वन करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रही है। और वन वीक का एवरेज अगर देखा जाए सेवन करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और टू करोड़ के समथिंग की यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी आपको देखने को मिल जाएगी। वही गाइस अगर देखा जाए वन मंथ की अगर बात करें तो सेवन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रही है गाइस। और यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमने दोनों ही डिस्कस कर लिए हैं। अब बात करते हैं कि क्या कुछ कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से हमें आंकड़े देखने को मिल रहे हैं। तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से अगर देखा जाए 77% जो लोग हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं बाय के लिए, बाय कॉल दिया जा रहा है 77% लोगों की ओर से, और जो सेल कॉल है, सेल कॉल है 11% लोगों की ओर से और 12% लोगों की ओर से है बिल्कुल होल्ड रखने के लिए। तो होल्डिंग के लिए भी कहा जा रहा है, बाइंग के लिए भी कहा जा रहा है और सेलिंग के लिए भी कहा जा रहा है। रेवेन्यूज़ की बात की जाए तो रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए तो रेवेन्यूज़ काफ़ी तगड़े बड़े हैं। रेवेन्यूज़ को अगर देखें तो यहाँ पर 2017 का जो रेवेन्यू था यहाँ पर था सत्ताईस हज़ार पाँच सौ सत्तासी करोड़, 2018 का छब्बीस हज़ार आठ सौ चालीस करोड़, 2019 का उनतीस हज़ार आठ सौ इक्यासी करोड़, 2020 का उनतीस हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़, 2021 का है बत्तीस हज़ार चार सौ अड़सठ करोड़। वही गाइस अगर देखा जाए नेट प्रॉफिट तो नेट प्रॉफिट भी अच्छा बढ़ा है। 2017 का है माइनस एक सौ उनतीस करोड़, बिल्कुल माइनस में था, उसके बाद तो कभी ये माइनस में गया ही नहीं। 2018 में 1128 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करके नेट प्रॉफिट जनरेट किया था, 2019 में तेरह सौ उनतीस करोड़ का किया था और 2020 में सात सौ चौहत्तर करोड़ और 2021 में जनरेट किया था 611 करोड़ के आसपास का। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में दम है और आने वाले टाइम में अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न ही देख ले तो यहाँ पर टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की है यहाँ पर forty five point twenty one percent की होल्डिंग, टाटा स्टील लिमिटेड की है one point twenty two percent की होल्डिंग। तो होल्डिंग के मामले में भी स्टॉक दमदार है। तो गाइस यहाँ पर खरीदारी करनी है नीचे के लेवल्स पे कर सकते हो। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.